अच्छा जी, क्योंकि हम AI को पढ़ रहे हैं, अब AI के अंदर जो मेन चीज होती है, AI आपको कोड भी देती है, आपको कोडिंग ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है आज के दौर में। So there are few extensions which are totally available, there are few things which are totally available free of cost. उनको यूज करते हुए आप कैसे अच्छी कोडिंग कर सकते हैं। ये लेक्चर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आप में से काफी लोगों का क्लेम ये है पिछले दस दिनों का, हमें कोडिंग नहीं याद रहती, हमें फलां चीज नहीं याद रहती, सारे गजनी बने हुए हो यार। चलो मैं आपको बताता हूं कि गजनी को कैसे सरपास करना है। Let's begin. ये सभी के काम की चीज है। पहली एक्सटेंशन जो हमारे काम की है, मैंने आपको पहले भी बताया, that is called blackbox. इसको इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल कैसे करते हैं, मैं देखें, मैंने इसे अनइंस्टॉल किया। यहां पे आपने एक्सटेंशंस में जाना है, blackbos ये लिखना है, ये आपके पास blackbos आ गया, ठीक है, पहली extension. The second one is called code I U M, codeium. ये आपने ग्रीन वाली इंस्टॉल करनी है because you are not running an enterprise, you are running your own personal PC. तो codeium second one. Third one is called GitHub Copilot, which is not free but only for students. ये सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए फ्री है या टीचर्स के लिए भी, सॉरी, टीचर या स्टूडेंट डेवलपर पैक के अंदर ये टोटली फ्री आती है गिटहब कोपायलट और गिटहब कोपायलट चैट। ये दो ऐसी कमाल की चीजें हैं which can actually change your life. एक और आजकल आई है गिटहब कोपायलट वॉइस। कभी सुना है कि माइक ऑन करके आप सिर्फ हुक्म देंगे और कोड लिखा जाएगा? नहीं सुना? Here you go, this is called GitHub Copilot voice. इसके लिए सब्सक्रिप्शन रिक्वायर्ड है, इसके लिए भी सब्सक्रिप्शन रिक्वायर्ड होगी और गिटहब कोपायलट के लिए भी। बाय द वे, ये हमने एक्सटेंशंस कर ली। अब इसके अलावा कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको वेबसाइट्स पे पता चलेंगी। पहली वेबसाइट जो फ्री है, टोटली टोटली फ्री, इसका नाम है claudeai. ये है जी वेबसाइट। आपने इस पे गूगल से या किसी भी तरीके से साइन इन करना, ये टोटली चैट जीपीटी फोर के इक्वल आपको कोड देगी, ठीक है। कौन सी, क्या नाम है? एंथ्रोपिक की क्लाउड है। दूसरा हमारे पास जो है वो है ऑब्वियसली चैट जीपीटी, जिसमें आपके पास चैट जीपीटी 3.5 फ्री में है, 4 अगर आपने यूज करना है तो आप उसके लिए पैसे देते हैं। सेकंड होगी। The third one is called obviously blackbox, जो मैंने आपको पहले भी बताई है। आप इसके ऊपर जाके भी, नॉट दिस वन, ये कोई और blackbos खुल गया, blackbos डॉट आई ओ है if I am not wrong, yes this one. तो आप यहाँ पे भी कुछ भी लिखें तो आपको उसका कोड आ जाएगा, but you can use the VS Code extension जो मैंने आपको पहले बता दिया। Then the fourth one is called, आपका लेमा टू मॉडल आपने चलाना है तो वो है जी लेमा टू perplexity.
perplexity labs I think, yes perplexity labs. इसको आपने अपने पास इंस्टॉल कर लेना है, सॉरी ओपन कर लेना, और यहाँ पे लेमा टू वर्जन जो है, खास तौर पे फेसबुक का जो अपडेटेड एल्गोरिथम है वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। आप अगर सेवेंटी बी करें तो ये भी आपको कोड देगा। फिर आपके पास एक और है perplexity dot A I, totally free है जी ये भी, you don't need to pay. ऐसे ही आप चला सकते हैं जैसे मैंने ओपन किया, यहीं पे इसी तरीके से आप इसको रन कर सकते हैं। Then the next one is perplexity dot A I के बाद Poe dot com, one of the best one, इतनी जबरदस्त है, सारी की सारी चीजें इसी के अंदर है। तो आपने सभी ने इसके साइन अप बनाने हैं, यानी कि इसको अपने ईमेल पे रजिस्टर करना है, ठीक है। अब अगर मैं रैंकिंग करूं, सबसे पहले पोई आएगी, सेकंड पे क्लाउड, थर्ड पे चैट जीपीटी, क्योंकि ये पैसे लेते हैं। blackbos आपके पास एक्सटेंशन है तो ये एंड पे मैं ले जाता हूं। perplexity डॉट ए आई ये पो के और क्लाउड के बाद में रखता हूं। परप्लेक्सिटी डॉट लैब्स, इसके रिजल्ट बहुत अच्छे नहीं है तो इस वजह से हम इसे इधर रखेंगे, blackbos आगे। इसके अलावा भी बहुत हैं, बहुत AI टूल्स के बारे में आपको फ्री में यूज करने के लिए बहुत ज्यादा और भी हैं, लेकिन जो मेन है वो है हार्पा डॉट ए आई की एक्सटेंशन। ये क्रोम एक्सटेंशन है, टोटली फ्री है। ऐड टू क्रोम करें इसे, ऐड टू क्रोम करके यहाँ से मैं ऐड टू क्रोम करता हूँ, ऐड एक्सटेंशन करता हूँ, ये यहाँ पे मेरे पास ये एक्सटेंशन आ जाएगी। एंड देन इसका जो मजा है ना बहुत कमाल है। आपके पास चैट जीपीटी का अकाउंट होना जरूरी है, उसके साथ ये आपके अटैच हो जाएगी। Then on each and every website आप सवाल जवाब पूछ सकते हैं हर वेबसाइट से। यहाँ पे मतलब आपके पास कोई प्लॉट यहाँ पे अच्छा लग रहा है, आप पूछ सकते हैं ये प्लॉट कैसे बना, ठीक है। इसके बाद none other than Bing AI chat, free में, टोटली फ्री में है। और ये अगर आपने यहाँ पे चलानी है तो इस तरीके से आप इसको रन कर सकते हैं। चैट पे क्लिक करें, आपने इसका अकाउंट बनाना है, फिर ये आपके पास चलेगी। Otherwise you have to run this via Edge browser. Edge के ऊपर आप जाते हैं और यहाँ पे आपके पास अगर आप बिंग पे क्लिक करें तो ये चैट इस तरीके से ओपन हो जाएगी आपके पास। माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउजर ये सभी के पास है। यहां से डायरेक्ट कोड पूछ सकते हैं जी आप, आपको अंदाजा नहीं है, मैं आपको अभी दिखाता हूं। Make a plot showing bars of world population data in Python, show me the code. मैं इसको रन करता हूं और ओके नेटवर्क सेटिंग का इशू है, खैर इसको इसको मैं इसी चीज को, सॉरी जस्ट अ मिनट, इसी चीज को मैं रन करता हूं यहाँ पे इस जगह पे। लेट्स सी, मैं यहीं पे पेस्ट करता हूँ, देखिएगा कोई साइन इन की जरूरत नहीं है perplexity के लिए, ये आपको सामने सारा कोड आ गया। So this is how you can copy the code and you can run this. मैं इसको कॉपी करता हूँ, पाइथन में जाता हूँ, अब यहाँ पे कोई भी एक फाइल ओपन करता हूँ, अ, नई बना लेते हैं हम टेस्ट के नाम से, dot I P Y N B, यहाँ पे इसे पेस्ट कर देता हूँ एंड लेट्स सी, कर्नल साहब हमारे एम एल एनवायरनमेंट वाले चलेंगे। तो यूजुअली इसमें एरर्स कम होती हैं, लेकिन हो अगर तो कोई मसला नहीं है, नहीं हो तो कोई भी इशू नहीं है। ये देखें जी, तो हमने सिर्फ वहां पे प्रॉम्प्ट लिखा, हमारे पास चीजें आ गई, ठीक है। इसी तरीके से codeium के साथ होगा, आपके पास codeium है यहाँ पे, ये यहाँ पे इसका codeium का चैट बॉक्स आ जाएगा, आप यहीं से पूछ सकते हैं सारा कुछ, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। Inside your vscode you can ask any question. Show me a code to make a scatter plot in Titanic data set using Seaborn. Enter. और चल पर hit shift plus enter to type a new line. अच्छा भाई, इसको रीस्टार्ट करना पड़ेगा। VS Code. I think it will be working fine. ये कुछ साइन इन वगैरह मांग रहा है क्योंकि codeium और बाकी चीज, अच्छा ठीक है, codeium भी मांग रही है sign in. So probability is plot in Python. इसका कोई एरर आ रहा है codeium का, इसको हम बाद में देखते हैं, blackbos पे चलते हैं। तो यहाँ पे आप blackbos के थ्रू कोड कंप्लीट भी कर सकते हैं, कोड चैट भी कर सकते हैं और बहुत कुछ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आप चैट कर सकते हैं, ठीक है। How to make a line plot. तो blackbos आपको AI चैट के थ्रू आंसर देगा, ठीक है। And show me a code. तो ये फ्री के अल्टरनेटिव है, otherwise you have to pay for GitHub Copilot.
ठीक है, ये देखें आपके पास कोड्स भी आ रहे हैं। ठीक है, तो बेस्ट वे ये है कि आप blackbos को यूज कर लें, codeium को अनइंस्टॉल कर दें या codeium को यूज कर लें। Usually you have to sign in. ठीक है, तो ऑब्वियसली, अ, मेरे पास अभी मैं इसमें साइन इन नहीं कर रहा, जारी बात है, वरना आपने आवाज़ें सुन के, अ, जो है वो खुद से साइन इन करने बैठ जाना है। So I don't want to do that, but this is how you can use, use the power of AI in, in your, uh, extension pack और vscode. अच्छा, इसमें से आप में से कितने लोगों को लगता है कि दिस वे, इस तरीके से हम ज़्यादा अच्छी कोडिंग सीख सकते हैं, या आपको ये लगता है कि नहीं यार ये इसने तो सारा काम ही ख़राब कर दिया जो पिछले दिनों से हम कोडिंग सीखते आए हैं? क्या ख्याल है? दिस वे इज गुड। ठीक है, और अगर आप ये परेशान है कि ये डेटा कहाँ से आया, उसने खुद से एज्यूम किया है, ये गौर करें कोड पे, खुद ही उसने लिस्ट बनाई है चाइना के कंट्री की, फिर पॉपुलेशन के और इन दोनों को ड्रॉ कर दिया, सिंपल। समझ आई बात की? तो कहीं से फेच नहीं किया डेटा। डेटा फेच करने के लिए it need to use some other methods. अच्छा जी, ये सारी चीजें होगी। अब आपको मेरी एक सजेशन है सभी को कि आप लोग तीन तीन चार चार लोग मिलके चैट जीपीटी फोर का अकाउंट अगर खरीदना चाहें तो वो जरूर लें, क्योंकि टोटल इक्कीस से बाईस डॉलर पर मंथ इसकी फी है। ठीक है, और इक्कीस से बाईस डॉलर का मतलब है कि आपको तीन तीन चार चार डॉलर एक बंदे को आना है, which is around eight hundred per month. लेकिन अगर आप नहीं चाहते सीखना उससे, तो पो डॉट कॉम बेस्ट है, क्लाउड उससे बेस्ट है, फिर perplexity. ये तीन ऐसी चीजें हैं जो चैट जीपीटी फोर के इक्वल काम करती हैं तकरीबन, राइट। फिर आपके पास ये लेमा टू का वर्जन है which is kind of, uh, start one, so it's always better to not use this. Bing AI सबसे कमाल और फ्री में, ठीक है। अब एक चीज जो सारे लोग बार-बार परेशान होते हैं और वो ये पूछते हैं कि गिटहब को पायलट कैसे मिलनी है। GitHub education developer pack, education pack अगर आपके पास है तो गिटहब को पायलट टोटली फ्री है आपको। आपने सिर्फ इस स्टूडेंट पैक को साइन अप करके और गिटहब को पायलट के पेज से साइन अप कर लेना है, गिटहब को पायलट, क्योंकि मैं as a researcher and teacher हूँ यहाँ पे, तो मुझे ये फ्री है अवेलेबल। तो यहाँ पे आपने साइन इन करना है अपने आईडी से, जहाँ पे आपने इसको खुद से यूज किया है। और बिलीव मी, अगर आप एक दफा ये ले लेते हैं तो जितनी देर आप स्टूडेंट है टोटली फ्री चलेगी, otherwise you have to pay nineteen dollars पर, पर मंथ। ठीक है, और अगर आप इंडिविजुअल हैं तो आपको दस डॉलर पे करने पड़ते हैं पर मंथ। तो आप ट्रायल वर्जन भी इसका चला सकते हैं देखने के लिए, and we will be using this from now onwards, ताकि आपको पता चल जाए कि जो मेरे पास ऑटोमेटिक कोडिंग आ रही होगी वो किस वजह से आ रही होगी। आप blackbos को भी यूज कर सकते हैं, but this one is also better. और ये स्टूडेंट्स और टीचर के लिए टोटली फ्री है, ठीक है। सो उसके लिए आपको यहाँ पे या तो स्टूडेंट डेवलपर पैक लेना होगा या टीचर डेवलपर पैक। अगर आपके पास ये दोनों नहीं है तो मैंने आपको अल्टरनेट पहले बता दिया कि आप blackbos को यूज कर लें, codeium को यूज कर लें, बोथ आर फाइन, ठीक है। So it's up to you कि आप क्या यूटिलाइज करते हैं। This was an important lecture. जिसको ये सारी चीजें पता है ना, उनके लिए कोडिंग क्या आप एक दिन में बैठ के पूरे का पूरा सॉफ्टवेयर बना सकते हैं। लेकिन उसके लिए क्या जरूरी है? प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग। प्रॉम्प्ट लिखना जरूरी है। प्रॉम्प्ट नहीं लिखेंगे तो आपको समझ कुछ नहीं आएगी, प्रॉम्प्ट लिखेंगे तो सब समझ आएगी, ठीक है। यहां तक क्लियर होगी जी बात आपको? Okay, that's good.